तो जैसा कि आप सभी बच्चों को पता होगा कि हम लोग क्लास नाइन्थ का बीसे जो है गणीद और चेप्टर वन जो है पढ़ रहे थे नंबर सिस्टम संख्या पदती तो इस चेप्टर में हम लोगोंने कुछ चीजे पहले से पढ़ रखा है जैसे कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था भीनों के परकार पढ़े थे तो भीनों के टोटल तीन परकार हमने लास्ट क्लास में पढ़ रखा था आपके सामने स्किन पे होगा तो भीनों के तीन प्रकार, जिसमें उचित भीन, अनुचित भीन और मिस्रभीन ये तीनों प्रकार के भीन हमने लास्ट क्लास में पढ़ लिया था, लास्ट क्लास में ही हमने ये भी पढ़ा था, कि उचित भीन और अनुचित भीन और मिस्रभीन में क्या अंतर होता है, जिस से हर से जैसे तीन बड़ा पांच में तीन कम हैं पांसे चल बड़ा आठ में छे कम है आज तो अलघ उसे हम उचित भीन कहते हैं कि दी संभेन आनचितों में मैं ने क्या बताई था कि लाल चंद नाम से जो बच्चा है आपको घुमने या खेलने का जगा नहीं है तो इस बात का ध्यान रखे कि कैमरा ओफ रखी है ठीक है तो उचित वीन proper fraction में आपको last class in बताया था कि अंस अगर कम होता है हर से तो उसे उचित वीन कहते हैं proper fraction कहते हैं जिसे example दिया है 3 बटा 5 6 बटा 8 अगर बात करें अनुचित वीन का यानि इन प्रोफर फ्रिक्सन का, तो जब अंस बड़ा हो जाता है, अंस क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है, किस से? हर से, तो उसे हम कहते हैं, अनुचित भीन, जैसे कि पाथ बटा तीन, यहां पे अंस क्या है, बड़ा है तीन से, एक यारे बटा आठ, यहां पे अंस क्या है, पोचित भीन है, और यह दोनों से मिल के जो बना ऐसे क्या कहेंगे, मिस्र फ्रेक्षन, इसी प्रकार 1 जो है क्या है, फून संख्या है, और 1 बटा 2 जो है, पोचित भीन है, और इन दोनों से जो मिल के बना उसे कहेंगे, मिस रभीन है तो यह तीनों परकार के friction आपके last class में complete हो गयते हैं अगर यहां तक किसी बच्चे को doubt एक कुछ भी तो n टाइप कीजिए clear है तो y टाइप कीजिए जल्दी से अगर यहां तक किसी भी बच्चे को कुछ भी डाउट है तो एन टाइप किजिए किलियर है तो वाई टाइप किजिए जल्दी से चली यह चीज किलियर है तो आगे बढ़ते हैं आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारा एक सवाल है आपके सामने सभी बच्चीज के जबाब देंगे कि क्या हम भीनों को आपस में बदलकर लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं ठीके सवाल क्या कह रहा है कि हम जो भीन बदल सकते हैं या नहीं बदल सकते हैं यहीं आपके सामने सवाल लिखा है कि हम भीनों को आपस में बदलकर लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं इसका जवाब होगा कि हम भीन को आपस में बदल सकते हैं लेकिन ध्यान रखिएगा हमने तीन प्रकार के भीन पढ़ते हैं लेकिन हम सिर्फ दो परकार के भीन को यह आपस में बदल सकते हैं, एक है अनुचित भीन जिसे आपने पढ़ा था, तो हम अनुचित भीन को जो है, हम मिस्र भीन में बदल सकते हैं, और मिस्र भीन को जो है, हम अनुचित भीन में बदल सकते हैं, ठीक है, तो बुलू वाला ल जो आपने पढ़ाता तिसरा प्रकार वो आपस में किसी के साथ नहीं बदलता है वो जैसे के तैसे रहता है तो क्या आप सभी बच्चों को ये बात किलियर हो गया कि तीन प्रकार के बीन होते हैं जिसमें से दो प्रकार के बीन को हम आपस में बदल सकते हैं यानि अनुचित को मिस्र भीन में और मिस्र भीन को अनोचित भीन में हम बदल सकते हैं बाकी कोई भी परिवर्तन नहीं होता है यहां तक क्या सभी बच्चों को क्लियर है अगर क्लियर है तो दिल्दी से वाई टाइप कर दिजिए गयर क्राइप परिवर्तन नहीं है यहां बॉर्तन तक क्या सभी बच्चों को यहां तक क्लियर है आगर वड़ते हैं ठोरए साथ सब तो सबसे पहले हम क्या सीखने वाले हैँ अनोचित-भीन को मिस्र भीन में कैसे बदलते हैं फिर हम सीखेंगे कि मिस्र भीन को अनुचित भीन में कैसे बदलते हैं। चलिए तो पहला question आपके सामने है कि 17 बट्टा 80 जो है, 8 जो है, 17 बट्टा 8 ये कौन सा भीने सभी बच्चे चैट सेक्षन में बताएंगे। चैट सेक्षन में सभी बच्चे बताएंगे 17 बट्टा 8 कौन सा भीने टाइप करके। चलिए, तो सभी बच्चों का आंसर आ चुका है अन्नोचित भीन, जो की एकदम सही है, जो की एकदम सही है, चलिए, तो आप सभी बच्चों को मैंने बता दिया कि ये जो है 17 बट्टा 8 जो है एक अन्नोचित भीने, और इसे हमें बदलना है किस में? मिस्र भीन में, किस मे से बदलेंगी तो द्यान से दिखिए आठ से हम भाग देंगे सतरा में तो भाग देंगे तो क्या ओएगा 8-12-16 जाएगा ठीक है यहाँ पर बचेगा 1 एक सेश तो सेश जो सेष्च चला जाता है उपर जिस्सें भाग देते हैं और रहता है नीचे तो यह हो गया हमारा मिस्रभीन में परिवर्ग इसमें बदल गया यह यानि कि हमने 8 में 17 से भाग दिया जो सेष्प लाया वो अंस बन गया जो हर था वो हमेशा ही हर रहेगा बासमलय तो एक बात इधने बदल तो तो सिर्फ से साता है वह एन्स बन जाता है में भागपल अधीया वह जाता है मैं अधान से फिर्मूला बन जाता। कि जो भी हम निकालते हैं तो जो यहां पे भागफल हो जाता है एक जो सेस होता है उपर चला जाता है जिस से भाग देते हैं यानि हर हमेशा हरी रहेगा कुछ नहीं बदलेगा तो यह आपका एक इग्जामपल था तो 17 बठा 8 को हमने भाग दिया तो आप लोगों ने देखा कि क्या हुआ आठ में 17 से भाग दिया तो आठ दोनी 16 यहां पे कट गया एक सेस है तो एक उपर चला गया और आठ नीचे आगया यह हमारा अंसर आगया जो की सेम तू सेम होगा इसी प्रकार से और प्रस्णों को थोड़ा उत्तर दीजिएगा सभी बच्चे अगर 23 तो चार पच्चे 20 चला जाएगा और यहां बच्चे का तो यह सेस जो है उपर चला जाएगा और चार नीचे आजएगा यह बदल गया किसमें मिस्र भीन इसी प्रकार अगर मैं बात करूं 25 बटा 3 का तो सभी बच्चे बदल के आंसर बताएंगे जो पून संख्या आएग 30 सिकेंड का समय है झाला समय है कि चलिए सभी बच्चों का अंसर एकदम सही आया है बहुत अच्छा जवाब तो क्या करेंगे हम किम तीन में 25 से भाग देंगे कितना बार जाएगा दीने चोवीस है तो आथ एक जफ आया वह उपर चल जाएगा तीन उहरव अड Sara क्या हुगे हमारा आट पुन्अग बट्टा वैं जो हैं हमारा आउस सर्द्म कि लिए रेट सभी बच्चों को ये बात या किसी बच्चे को डाउट है चले कि एक प्रसना और करते हैं ध्यान से दिख्चेगा एक प्रसना और करते हैं देख्चेगा तो इस है ने किस में बदल गया है सब्सद्राइब लिए family है क्यार यहां टू जब यहां कत par सिये थैंके दो इन और जाएगा एक कहां अ को cathroble में बदल गया अनोचित में बदल गया की कि लिए सभी जो को कि एक प्रसन किजिए का सभी बच्चे यहां पर मैं दे रहा हूं आपको 27 बट़ा तो इसका आप लोग आन्सर किजिए सबी बच्चे तो 27 बटा 2 को मिस्र भीन में बदलिए सबी बच्चे 27 बटा 2 को मिस्र भीन में बदलिए अजाफ। झाल झाल एक में टूकेंगे आप सभी बच्चों के स्कीन दिखाईने दे रहा होगा एक में टूके रहिएगा सभी बच्चे बस एक में अभी आपको स्कीन दिखाई देने लगेगा बस एक में अभी सभी बच्चों के स्कीन दिखाई दे रहा है थोरा सा निटोक इस हुआ गया था अभी सभी बच्चों के स्कीन दिखाई दे रहा है ना फुरा सा निटोक प्रब्लम था ठीक है बहुत अच्छा बहुत अच्छा चलिए तो इसको मैंने कहा था 27 बटा दो को तो दो से भाग देंगे 27 में तो क्या जाएगा दो एकम दो जाएगा कट गया फिर साथ आएगा तो दो त्याई च्छे जाएगा यहां एक सिस आ गया तो एक उपर चला जाएगा दो नीचा आ जाएगा तो तेरा पुनांग एक बटा दो जो है हमारा राइट जबाब होगा अगर किसी बच्छे को डाउट है तो एन टाइप किजिए क्लियर है तो वाई टाइप किजिए तो यह आपको मिस रभीन में कैसे बदलते हैं समझ में आ गया होगा सभी बच्चों को अगर डाउट है तो टाइप किजिए क्लियर है तो वाई टाइप कर देंगे जल्दी से चली सभी बच्चों को किलियर है आगे बढ़ते हैं तो एक प्रस्ण है एक ग्यारे बट्टा साथ को जो है आपको बदलना है मिस रभीन में समझ बच्चे पोल सेक्षन में जाएंगे और इस प्रस्ण का आपको बदलना है एक ग्यारे बट्टे साथ को जो है मिस रभीन में बदलना है सबी बच्चे पोल सेक्षिन में आंसर करेंगे जो तरीका बताया सा उची तरीके से पोर्शन किजीएगा, तभी आंसर सही आएगा मैंने बताया था कि हर कभी नहीं बदलता जो मिस्रभीन में हर है वही अनुचित भीन में भी हर रहेगा और दो बच्चों ने आंसर किया एकदम गलत हर ही बदल दिये हैं, हर कभी नहीं बदलेगा, जो मिस्र भीन में हर है, वही आपको अनुचित भीन में भी हर होगा, कुछ हर नहीं बदलता है, और दो बच्चों ने गलत आंसर किया हैं, हर ही बदल दिये हैं, last skip, 10 seconds, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, मैंने अभी अभी बताया था आप सभी वच्चों को कि हमें 11 बढ़ते 7 को बदलना है, तो हम 7 से भाग देंगे 11 में, 11 साथ में 11 से भाग देंगे तो 7 एकम 7, 11 में से 7 यह 4, जो सेस बच्चा वो उपर चला जाएगा, हर जो है same to same रहता है, जो उसमें रहता है, तो एक पुनं क्या होगा, 11 बढ़ता 7 को हमें बदलना था, तो हर बदला, हर नहीं बदलता है, तो 11 बढ़ता 7 को क्या लिख सकते, एक पुनंग 4 बढ़ता 7 लिख सकते, option C, हर कभी नहीं बदलता इस बात को याद रखिएगा, आप मिस्र भीम को अन्नुचित में बदलिए या अन्नुच कि दिए, तीन बच्चों ने A को option किया थे, A में तो हरी बदल गया, कभी हो इनी सकता है answer, चली, इस प्रस्रका answer हो गया, option C, ठीक है, अब हम देखते हैं, कि मिस्र भीम को अन्नुचित भीम में कैसे बदल सकते हैं, मिस्र भीम को अन्नुचित भीम में कैसे बदलेंगे, दे अन्नुचित भीम में कैसे बदलेंगे, इसका simple सा तरीका है, नीचे वाले दूनों को गुना करके plus one कर देते हैं, हर नहीं बदलेगा, अंस बदल जाएगा, तो अंस क्या हो जाएगा, तीन में दो से गुना करेंगे 6, और एक जोर देंगे 7, तो यह अंस बन गया, अब बदलेगा सिर्फ यहां पे अंस, बातन में क्योंकि हर में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं, जैसे मैं यहां लिख दूँ 4 पुनांक 2 बटा 3, तो यहां पे हम क्या करेंगे, 4 पुनांक 2 बटा 3 है, तो इसमें 3 से गुना हो जाएगा, पलस में 2 हो जाएगा, तो 4 में 3 से कैसे करेंगे, तो नीचे में 2 गुना हो जाएगा, लास में जूर जाता है, तो 4 में 3 से गुना करेंगे, बारे और दो जूर जाएगा, तो 14 बटा 4, आपको समझ में आ रहा है कि हम कैसे कर रहे हैं सभी बच्चों को? अगर समझ में आ रहा है तो Y टाइप किजी जल्दी से, आप जैसे 4 पुनांग 2 बटा 3 को आपको बदलना है अनुचित में, सभी बच्चे बदलिए तो 4 पुनांग 2 बटा 3 को अनुचित में, चैट सेक्षिन में सभी बच्चे बदलेंगे, 4 पुनांग 2 बटा 3 को अनुचित में, तो क्या करेंगे? मैं बता देता हूं, दोनों नीचे वाले को गुना करेंगे, पलस में 2 करेंगे, इन 4 गुने 3 हो जाएगा, आप पलस में 2 हो जाएगा, बटे में 3 का 3 ही रहेगा, त कोस्त में 2 का सभी बच्चे आंसर करेंगे, मैं बहुत सही है, सभी बच्चों का आंसर एक दम सही है, नीचे वाला गुना कर देंगे, उपड़ जोर देंगे, तो साथ गुने तीन, आप पलस दो, बटे में तीन, तो साथ तरीका 21, 21, 22, 23, बटे में तीन, तो आंसर क्या होगा, 23 बटा 3, चलिए, तो ये आप लोग सीख गए होंगे, क्या तरीका है करने का, बसमन में आया, तो एक मिस्र भीन को हम अनुचित भीन में बदलना सीख ड़े तो एक प्रस नहीं सभी बच्चे करेंगे, 4 पूनांग, 3 बटा 7 को आपको बदलना है अनुचित भीन में, आराम से करेंगे, कोई जल्दी नहीं है, सभी बच्चे पहले इसे सॉल्व करेंगे, फिर पोल सेक्षन में आंसर करेंगे, ठीके, पहले सॉल्व किजिए, उन्हों बुना होता है, पलस में ये होता है, हर नहीं बदलता है, इतना चीज़ बता चुका हूं, पोल में आंसर करेंगे, सभी बच्चे लास्ट के टेन सेकेंड दो बच्चों ने आंसर नहीं किया है, टेन, नाइन, एट, सेवेन, 6, 5, 4, 3, 2, 1, दो बच्चों का अंसर गलत है, देखिए, साथ में चार से गुना करेंगे, प्लस इसमें 3 करेंगे, हर तो हरी रहेगा, तो साथ में 4 से गुना करेंगे, 28 से 3 जोर देंगे, तो 31 बच्चा साथ जो है, आंसर हो गया, और किसी बच्चे को नहीं समझ में आ रहा है, माई कौन की दिए और पूछ लिजिए, किलियर है तो वाई टाइप कीजिए, अज जिस बच्चे को नहीं समझ लिए आ रहा है, बार-बार गलत हो रहा है, तो आप माई कौन की दिए और पूछ लिजिए, चली, सभी बच्चों को वाई टाइप है, किसी बच्चे नहीं पूछ रहे हैं, मतलब सभी बच्चों को खिलियर है, तो यह चीजे आप लोगों की, जो कि यहां तक आप लोगों ने समझ लिया, तो भीन जो परकार थे, आप लोगों ने completely यहाँ पे आके complete कर लिया यानि भीनों के परकार जो हैं आप लोग अच्छी तरीके से समझ जोगे हैं तो अब हम एक नया topic पढ़ते हूँ है भीनों पे संक्रियाए अब presence on fractions अब presence on fractions भीनों पे संक्रियाए यानि दो भीनों को कैसे जोरेंगे कैसे घटाएंगे कैसे गुना करेंगे और कैसे भाग करेंगे यही आपको पढ़ना है अगला topic क्या है अब presence on fractions भीनों पे संक्रियाए यानि दो भीनों को कैसे जोरेंगे कैसे घटाएंगे कैसे सब्तैक्स को वा किसमें पढ़ने वाल सब्कूंक तो सब्सक्राइन में 700 बच्चों को सब्क चांड़ एक वाये सब्कित बच्चों को दोड़ने वाले ल कि असब सबी बच्चों का वाई ये, चलिए, इसका LCM निकालके बताएए तो 30 और 60 का LCM कितना होगा, 30 और 60 का LCM कितना होगा, सबी बच्चे निकालके बताएंगे, च्यार सेक्षन में सभी बच्चे बताईए 30 और 60 का LCM कितना होगा क्योंकि सभी बच्चों ने कहा है कि उनको LCM निकालने आता है निकाल के बताईए 30 और 60 का LCM कितना होगा कितना होगा आंसर किजिए 4 सेक्षन में अभी अभी आपने वाई टाइप किया है कि सभी को आता है LCM निकालने क्या हुआ नहीं आता है N टाइप किजिए मैं बताता हूं नहीं आता है N टाइप किजिए मैं बताता हूं गलत आंसर है लाल चंद आपका, गलत आंसर है, संतोस आपका भी आंसर गलत है, सभी का आंसर गलत है, सभी का आंसर गलत है, एक भी बच्चे का आंसर सही नहीं है, यानि आप लोगों को LCM निकालने नहीं आता है, सभी बच्चों का आंसर एक दम गलत है, किसी एक भी बच्चे का आंसर सही नहीं है, यानि से देखिए, आप लोगों को LCM निकालने नहीं आता है, चलिए सीखते हैं, हमें क्या करना है, 30 का और 60 का लसा निकालना है, तो हम पहले 30 को लिखेंगे यहां, और बताइए 30 में भाग किसे लगेगा, 2 से लगेगा, तो 2 से लगेगा, चलिए भाग लगा ये 2 से पहले, तो 2 से 30 में भाग लगेगा, तो कितना आएगा, 15 आएगा, अब 15 में किसे भाग लगेगा, 3 से ल में क्या 2 से भाग लगेगा लगेगा तो 2 से भाग लगा ये कितना जाएगा 30 जाएगा क्या 30 में भी भाग लगेगा 2 से एकदम लगेगा 2 में यहां से 30 से भाग लगेगा 2 में 15 दोनी 30 हो गया क्या 15 में भाग लगेगा, किसी से हान लगेगा, 3 से, तो 3 पचे 15 लिख दी, बास समझ में आया, तो 30 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 30 को अगर हम लिखना चाहें, तो 2 गुने, 3 गुने, 5 लिख सकते हैं, क्योंकि ये इसका क्या है, तो 30 को हम लिख सकते हैं, 2 गुने, 3 गुन दो गुने पाच लिख सकते हैं दो गो दो है तीन गुने पाच है तो हम साथ को लिख सकते हैं दो गुने तीन गुने दो गुने पाच ठीक है आप देखिए लसा कैसे निकालते हैं लसा निकालने के लिए जो दोनों में क्या हो कमन हो तो दोनों में क्या कमन है एक दो कमन है ए 30 और 60 का LCM निकालने के लिए लिखेंगे हम 2 दोनों में है तो 2 को एक बार लिखेंगे, 3 दोनों में है तो 3 को एक बार लिखेंगे, 5 दोनों में है तो 5 को एक बार लिखेंगे, जो बच गया उसको भी इसमें लिखेंगे, जो बच जाता है उसको उसमें गुना कर देते हैं, आप देखिए इसे गुणा किजिए तो 3 में 2 से गुणा करेंगे 6, 6 में 5 से गुणा करेंगे 30, आप 30 में 2 से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? साथ. तो इसका LCM कितना हो गया? साथ हो गया. बात समझना है सभी बच्चों को, LCM कैसे निकालते हैं, किलियर हुआ सभी बच्चों को, कोई ऐसा बच्चा जी से नहीं समझ में आया, ठीकें, तो देखिए, 60 को हम लिख सकते हैं, 2-2-3-5 यहां पे निकाला गया है, हम 30 को क्या लिख सकते हैं, 2-3-5 यहां लिखा गया है, और LCM 30 और 60 का क्या लिखेंगे, 2-2-3-5 जो कि होता है 7, ठीकें, इसी तरीके से एक LCM लिखा लिएगा सभी बच्चे, 7 और 5 का, सभी बच्चे LCM लिखा लेंगे 7 और 5 का, 7 और 5 का LCM लिखा लिए, अब देखिए, 7 में कोई ऐसी संख्या है क्या जिससे भाग लगेगे, कोई संख्या नहीं है, 5 में जिसके गुरनखंडों एक से ज़्यादा कुछ नहीं है, तो जिसका कोई गुरनखंड नहीं होता, उसको आपस में गुणा कर देते हैं, तो इसका LCM कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा, बस सुनना है, जब दोनों आपस में नहीं करते हैं, तो उसे गुणा कर देते हैं, ठीक है, तो इसका LCM कितना हो गया, 35 हो गया, अब जिसे वेखिऊ, आठ और बारे का LCM कितना होगा, आठ और बारे का एलसिम निकालिए तो तो आठ का यहां पे निकालेंगे तो यह दो से चला जाएगा दो चोग का आठ आदो दूनी चार और बारे भी चला जाएगा दो छक्के बारे दो तियाई छे कट गया ना इतना अब देखिए आठ को हम क्या लिख सकते हैं दो गुने दो गुने दो लिख सकते हैं बारे को क्या लिख सकते हैं दो गुने, दो गुने, तीन लिख सकते हैं, LCM क्या लिखा लेंगे, आथ हवर बारे का LCM निकलें गया, तो दोनों में है तो एक बार लिखेंगे, दोनों में है तो एक बार लिखेंगे, अब दोनों में दो नहीं है, दोनों में तीन नहीं है, 24. कि लिए रे सभी बच्चों को? LCM निकालने आया सभी बच्चों को गुना कब करना है और LCM इस तरीके से कब निकालना है? समझ में आया सभी बच्चों को? चलिए, एक LCM और निकाली है सभी बच्चे? इसका LCM निकाली है तो सभी बच्चे जल्दी से गलत जब आप लाल चंद आप बिना निकाले कैसे आंसर कर देते हैं, आपको निकालेն यहाता और गलत आंसर कर देते हैं, निकाले है तो पहले, बिना निकाले ही 320, ऐसी थुरे होता है, गलत है आंसर। जब दोनों में 16 क्या कटेगा नहीं दो से भी कटेगा चार से भी कटेगा इसको कटाएंगे तब ना निकालेंगे जब नहीं कटता सब डारेक्ट गुना करते हैं जब कटेगा तो कटाएंगे इसको चलिए दो बच्चों का एकदम सई जब आब आए है तो 60 को क्या लिखेंगे 60 को हम लिखेंगे 28 16 और 24 का 8 और 2 दूनी 4 60 को ये लिख सकते हैं 20 को क्या लिखेंगे 2 दहिया 20 और 25 दस अब कटेगा अब नहीं कटेगा तो दिखिए 60 को लिख दिजिए चार बार 2 20 को क्या लिखेंगे 2 गुने 2 गुने 5 तो 16 और 20 का LCM क्या निकालेंगे तो देखिए जो दोनों में उसको एक बार लिख लेंगे तो ये 2 एक बार आ गया ये वाला एक बार आ गया और ये 2 गो 2 बचा तो भी 2 गो 2 लिख देंगे एक 5 बार तो 5 को लिख देंगे अब इसको गुना किजिए 2 में 2 से गुना करेंगे 4 4 में 2 से गुना करेंगे 8 8 में 2 से गुना करेंगे 16 16 में 5 से गुना करेंगे 8 अगर किसी बच्चे को doubt है तो n टाइप किजिए clear है तो y टाइप किजिए डाउट हे तो एन, किलियर हे तो वाई किलियर हे न सलिवर चुको अगर डाउट हे तो एन टाइक किजिएगा पूछ लिजिएगा, गलती नहीं करना है चलिए, एक प्रस्न का और आंसर करेंगे 6 और 5 का लशा निकालिए यानि, LCM निकालिए 6 और 5 का लशा निकालिए 6 और 5 का लशा निकालिए तो क्या करेंगे? 6 और 5 में कोई कमन नहीं है तो चीदे गुणा कर देंगे तो 6 में 5 से गुणा करेंगे तो क्या आएगा? 30 इसका लशा आजाएगा ठीक है? बहुत अच्छा जबाद चलिए तो लगुत्तम निकालने समापर तक आपको आता है लशा निकालने आता है अपने सीखिए अब हम दो फ्रेक्शन को कैसे जोरते हैं सीखते हैं जैसे दो फ्रेक्शन है एक दो बट्टा 5 है और इसको आड़ करना है एक बट्टा 3 से तो इसको कैसे solve करते हैं तो इसको ऐसे solve करें देखिए, नीचे वाले का LCM निकालते हैं, 5 और 3 का LCM निकालेंगे, सभी बच्चे बताइए, 5 और 3 का LCM कितना होगा, सभी बच्चे बताइए, 5 और 3 का LCM कितना होगा, 15 होगा, तो इसको नीचे लिग देंगे 15, अब 15 में 5 से भाग देंगे, पहले वाले को क्या करेंगे, 15 15 में 5 से भाग देंगे, तो 15 में 5 से भाग देंगे, तो आएगा 3, 5 याई 15, 3 आएगा न, तो 2 में 3 से गुना कर देंगे, अफिर करेंगे plus, अफिर 3 से 15 में भाग देंगे, तो आएगा 5, तो अब क्या करेंगे, 1 में 5 से गुना कर देंगे, जो 1 उपर लिखा है, उसमें गु कि लाल चंद जल्दी जल्दी कोस्टन करते हैं और एकदम गलत करते हैं कि क्या सभी बच्चों को समझ में आया कि जिनियरे सभी बच्चों को कि दो भीन को यानि दो फ्रेक्शन को कैसे आड करते हैं कि चलिए एक प्रफ्ण का अंसर करेंगे सभी बच्चे एक बच्च को आपको जोड़ना है दो बच्चे चार में सभी बच्चे इसका अंसर करेंगे कि कितना आएगा जोड़के बताइए पहले तो पांच और चार का लोग उत्तम निका लिए तो पांच और चार का लोग उत्तम निकालिएगे तो कितना आएगा दो में पांच से गुना करेंगे दस नीचे आएगा ट्वेंटी दस में चार से जोड़ेंगे — तो चोवदा नीचे आएगा दीच यह आपका हो गया आंसर, 14 बटा 20, चलिए, अब सूचिए, तो यह प्रस्न आपको दिखाई दे रहा होगा, 5 और 3 का लगुत्रम 15, 5 में 15 से भाग देंगे 3, तो 2 में 3 से गुना हो जाएगा, फिर 3 में 5 से भाग देंगे 5, तो 1 में 5 से गुना हो जाएगा, सॉल्व करेंगे, तो 11 बटा 15 आंसर आजाएगा, ठीके न, अब सोचिए, अगर प्रस्न इस तरीके से आजाए, कि 1 दिया है 2 बटे 5, और 1 दिया है आपको 1 पुनांक 2 बटा 5, इसे कैसे सॉल्व करेंगे, सभी बच्चे बताएगे, इसे कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसे पहले अनुचित बीन में बदल लेंगे, अनुचित बीन में कैसे बदलेंगे, तो 1 में 5 से गुना करके प्लस 2 कर देंगे, तो दो बटे 5 को दो बटा 5 लिखेंगे, आप 5 में एक से गुणा करेंगे तो 5 दो जोर देंगे तो 7 बटा 5 हो गया, तो यह किस में बदल गया, 7 बटा 5, अब देखिए इसको solve करेंगे, 5 पांच का लगुतम कितना होगा, 5 होगा, 5 में 5 से भाग देंगे तो 1, तो 1 गुणे 2 हो जाएगा यहां पे, पांच में 5 से भाग देंगे एक, तो अब एक में गुणा होगा 7 से, एक में 2 से गुणा करेंगे तो 2, एक में 7 से गुणा करेंगे 7, बटे में आगया 5, साथ में 2 जोरेंगे तो 9, अब बटे में आएगा 5, अंसर आगया 9 बटा 5, अगर किसी बच् समझ में नहीं आया, तो N टाइप की दिए, किलियर है तो Y टाइप की दिए, चलिए, सभी बच्चों को समझ में आ गया, एक पोल सेक्षन में कोस्टन है, आपको 4 बट्टी 7 को अड़ करना है, 3 बट्टे 4 के साथ, और आंसर बताना है पोल सेक्षन, गोस्तन ये 4 बटे 7 को अड़ करना है 3 बटे 4 में, तुछ सभी बच्चे पहले solve करेंगे, फिर में poll section दूँगा, पहले solve करेंगे, फिर में poll दूँगा, पहले solve किजिए, एक मिनट का समय दे रहा हूँ, फिर में poll दूँगा, भी poll दिया नहीं हूँ, पहले solve किजिए, copy पे. solve किजिए सभी बच्चे, चलिए, मैं अब poll दे रहा हूँ, सभी बच्चे solve कर लिया हूँगे, अच्छे से, आराम से करेंगे, 30 सेकिंड का समय अभी, आराम से solve करके, आमसर बताइएगा, poll section में. इसलिए कहते हैं, जल्दी जल्दी जो बच्चे answer करते हैं, उनका पका गलत होना ताय है, ठीक है, कोई जल्दी करेंगे तो answer गलत होगा ही, ठीक है, जल्दी जल्दी नहीं करना है, आराम से करिए. कुल्दीप नागर बार-बार हाथ वाला बटन दबा रहे हैं, क्लास से बाहर हो जाएंगे, ऐसा मत किजिए. कुल्दीप नागर में आपको बार-बार माना कर रहा हूं, कि हाथ वाला बटन मत दबाएंगे, रिमूब हो जाएंगे आप क्लास से. लास्ट का टेन सेकेंड है, टेन, नाइन, अभी भी चार बच्चों ने आंसर नहीं किया, जल्दी से आंसर किजिए, देखिए आप आंसर नहीं करेंगे, आटेंडेंस भी नहीं लगेगा, आपको एक्जाम में मार्क्स भी नहीं आएंगे, ठीके, तो सभी बच्चों को आ 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. आधिस से अधिक बच्चों का आंसर गलत आया है. देखिए, 7 और 4 का LCM कितना होगा, तो ये किसी से नहीं कटेगा, तो इसका गुना कर देंगे आपस में, तो 7 में 4 से गुना करेंगे, तो LCM आजाएगा 28. 7 से 28 में भाग देंगे, तो आएगा 4, तो 4 में 4 से गुना हो जाएगा, प्लस, 4 में अगर भाग देंगे 28 से, सॉरी, 28 में भाग देंगे 4 से, तो आएगा 7, तो 3 में गुना हो जाएगा 7 से, तो 4 चोग का 16, प्लस, 7 तरीका 21, बटे में 28, सोले और 21 को जोरेंगे, तो हो जाएगा 7 से, बटे में 28, तो आंसर क्या आएगा, 7 से, बटे में 28, जो कि option B है, अगर नहीं समझ में आया, N टाइप किजिए, किलियर है, जल्दी से, नहीं समझ में आया, माई कौन किजिए, जिस भी बच्चे को नहीं समझ में आया, माई कौन किजिए, जल्दी से, अगर किसी बच्चे को नहीं समझ में आया, तो माई कौन किजिए, कुल्डीप न अगर आपको कुछ डाउट है मैं क्लास से आपको रिमूब कर रहा हूं बार-बार माई कौन कर रहे हैं आप और कोई बच्चा है आना वस्यक माई कौन नहीं करना है किसी भी बच्चे को अगर डाउट है तो माई कौन करके सवाल पूछ सकते हैं पूछिए चली यह हो जाएगा ऑप्सन दी कोशन नमर 56 देखिए एक है तेरे बटा दो इसमें आपको आइड करना है चार पुनंग एक बटा दो को तो पहले तो इसे अनुचित भी इनमें बदल लिजिएगा फिर इ सभी बच्चे पहले इसको सॉल्व करेंगे कौपी पे फिर पोल में उत्तर करेंगे पहले कौपी पे सॉल्व करेंगे फिर इसका उत्तर करेंगे तो कौपी पे सॉल्व किजिए मैं आपको अभी कौपी पे सॉल्व करने के लिए 30 सेकेंड दे रहा हूं फिर पोल दूंगा तो 30 सेकंड का समय दूँगा copy पे solve किजिए पहले सबी बच्चे झी किजिए यओा पोल में आंसर कीजिए आप सभी बच्चे सॉल्व हो गया होगा आंसर कीजिए 30 सेकंड का समय है देखे जो बच्चे कॉपी पे सॉल्व नहीं करेंगे उनका उत्तर कभी सही नहीं होगा ठीक है अभी तक च्यार बच्चों का उत्तर गलत हो चुपा है इसलिए कहते हैं पहले कोपी पी सॉल्व किजिए फिर आंसर कीजिए कोपी पी सॉल्व नहीं करेंगे और आंसर करेंगे तो गलत होगा ठीक है कि रागल ऑख कि प्रक्राइब सिर्फ दो बच्चों का उत्तर सही है, बागी सब का गलत है. सब का उत्तर गलत है, सिर्फ दो बच्चों का उत्तर सही है. लास्ट केट, पांच सेकेट, फाइब, फोर, थ्री, टू, वन. चलिए, देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे. तो पहले तो इसे अनुची दिविन में बदलते हैं, कैसे बदलेंगे, तो चार में दो से गुना करेंगे, पलस में वन करेंगे. तो चार दुनिया, आठ और एक, नौ बट्ता 2 हो गया, ये वनण. और ये हैं तेरे बट्ता 2, अब इसे सॉल्व करेंगे. तो धो, दो का LCM कितना होता है? दो होता है. तो 2 में 2 से भाग देंगे 1 आएगा तो 13 में 1 से गुणा होगा, lens 2 में 2 से भाग देंगे एक आएगा तो 1 में 9 से गुणा होगा अब इसे एड करेंगे, तो 13 में 13, 13 में 1 से गुना करेंगे 13, 1 में 9 से गुना करेंगे 9, अब 13 अब 9 कितना होता है, 13 अब 9 होता है 22, अब 2 में आगे है 2, तो 2 से 22 कट जाएगा A11 बार में, यानि आंसर क्या आएगा, option A, A11, अगर किसी बच्ची को doubt है, तो N टाइप किजिए, clear है तो Y टाइप किजि देखिए, आधिस से अधिक वच्चों का आंसर गलत है, सिर्फ 2 वच्चों का आंसर सही था, क्यों गलत किये थे आप लोग, इतना समय दिया था, लगबग 1 से 2 मिनट का समय दिया था, फिर भी जल्दी-जल्दी में आप लोग उच्तर को गलत कर दिया था, चलिए, एक दूसरा प्रसने देता हूं, सभी वच्चे सॉल्व करेंगे, चलिए, इससे सॉल्व किजी तो सभी वच्चे, अगर डाउट ही, तो माई कॉन करके पूछ लिजिएगा, नहीं तो इससे सॉल्व किजी सभी वच्चे जल्दी से, चार सेक्सर में आंसर बताना है, चलिए, चेक करते हैं आंसर को, क्या करेंगे, पहले इसे हम बदलेंगे, ठीक है, बताइए, तीन में तीन से गुना होगा, तो अदो जोरेंगे तो, एक ग्यारे बट्टा तीन हो गया ये, और इधर में पांच बट्टा चार है, अब चार और तीन का लग उत्तम लेंगे, तो कितना आएगा, बारा हो जा बताइए, पांच में तीन से गुना करेंगे, पंदरा प्लस, एक ग्यारे में चार से गुना करेंगे, 44, बट्टी में क्या आएगा, 12, बट्टी में कितना आएगा, 12 तो आंसर क्या आएगा 69 बटा 12 तो चाट में सभी बच्चों का उत्तर सही है लेकिन पॉल में सिर्फ दो बच्चों का उत्तर ही सही था चाट में सभी बच्चों का उत्तर सही है तो होमवर्क सभी बच्चे आज का नोट कर लिजिए अगर कुछ भी तो आज का आपका होमवर्क है सभी बच्चे नोट करेंगे तेके पेज संख्या 21 22 23 24 ये आज आपका होमवर्क है पेज संख्या 21 22 23 और 24 तो आज के क्लास में इतना ही इससे आगे हम लोग नेक्स क्लास में पढ़ेंगे ठीक है और कोई डाउट हे तो पूछ लिजिए